Hello students, welcome to our YouTube channel UTUG education, myself Aman. तो देखिए, पहले वाले वीडियो के अंदर हम क्लोजर, associativity, Cummutativity ये सब प्रॉपर्टीज़ हैं जो कर चुके हैं, इंट्रोडक्शन भी देख चुके हैं। तो आज की इस वीडियो में अपने करने वाले हैं distributive property for rational numbers, distributive of multiplication over addition and subtraction. तो Distributivity का मतलब देखिए क्या है, A into B plus C is equal to A into B plus C is equal to A into B plus A into C. अब देखिए, अगर मैं बात करूं natural numbers की, तो natural numbers की देखिए क्या होगा, अगर मैं मान लीजिए ए है वन, बी है टू एंड सी है थ्री, तो one into two plus three it means five. अब अगर अपने इसमें रखें, देखिए ए इंटू बी मतलब one into two plus three into one, it means two plus three आपका क्या हो गया, फाइव। तो क्या है, natural numbers के लिए एडिशन में क्या है, ये डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी है। अब अपने बात करें अगर rational numbers की, तो rational number देखिए, देखिए अगर मैं मानूं ए, ए है आपका वन बाई टू, बी है आपका वन बाई थ्री एंड सी है आपका वन बाई फोर। तो देखिए क्या था, A into B plus C. तो पहले ये फाइंड आउट करते हैं। देखिए ए क्या है, one by two into one by three plus one by four. देखिए थ्री एंड फोर का जब एलसीएम लेंगे तो आएगा ट्वेल्व, तो one by two into three plus four seven by twelve, और उसको जब आप सोल्व करेंगे तो seven by twenty four is your answer. अब अगर अपने बात करें A B plus A C की, तो यहाँ पर देखिए one by two into one by three plus one by two into A C क्या है, वन बाई फोर। तो यहाँ पर देखिए one by two into one by three हो जाएगा आपका one by six plus one by eight. अब देखिए आप इसका एलसीएम लेंगे सिक्स एंड एट, इसका एलसीएम आता है ट्वेंटी फोर। अब इसको सोल्व कैसे करना है मैं आपको पहले वाली वीडियो के अंदर बता चुका हूँ, एलसीएम लेके हम एडिशन कैसे सोल्व करते हैं। तो देखिए अब इसके बाद अगर अपने बात करें सिक्स से डिवाइड करेंगे तो आएगा फोर एंड एट से डिवाइड करेंगे तो थ्री, तो फोर प्लस थ्री आपका आ गया सेवन। तो आपका फाइनली आंसर क्या आएगा, सेवन बाई ट्वेंटी फोर। ये आपका जो है प्रूव हो चुका है, A into B plus C is equal to A B into A C. अब यही आपको प्रूव करना है माइनस वाले के लिए, Subtraction के लिए। अब आपको यहाँ पर ए क्या लेना है, वन बाई टू, बी लेना है वन बाई थ्री एंड सी लेना है आपको वन बाई फोर। अब ये आपको अपने आप करना है इसको प्रूव। अगर आप प्रूव कर लेते हैं तो आप comment box में ज़रूर लिखें कि यस सर हमने प्रूव कर लिया, और अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो भी आप comment box में लिखें, तो इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा।
नेक्स्ट देखिए representation of rational numbers on a number line, कि number line के ऊपर हम Rational Numbers को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। तो सबसे पहले देखिए, अब मैंने आपको बता चुका हूँ कि जो आपकी जो Rational Numbers की स्टैंडर्ड फॉर्म होती है, जनरल फॉर्म होती है, वो क्या होती है, P by Q, where Q is not equal to zero, Q equal zero के इक्वल नहीं होता। अब देखिए इस फॉर्म में जब भी आपका Rational Number होगा तो ये देखिए क्या होता है आपका न्यूमरेटर, इसे बोलते हैं डिनोमिनेटर। तो डिनोमिनेटर में क्या है, जो नंबर आपके डिनोमिनेटर में है उतने ही पार्ट्स उस लाइन के होंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं यहाँ पर वन बाई टू की, तो वन बाई टू का मतलब क्या है, आपको इसके टू पार्ट्स करने हैं। तो जीरो टू वन अगर अपने चले तो देखिए एक नंबर मैंने लिया जीरो और एक टू वन, तो इसके हम करेंगे टू पार्ट्स, ठीक है। तो टू पार्ट्स मतलब वन एंड टू, टू पार्ट्स हुए। और वन बाई टू कहाँ लाई करेगा, जो आपका वन फर्स्ट पार्ट है, ठीक है। और सेकंड पार्ट क्या हो जाएगा, two by two, it means one. वहीं अगर बात करें one by three, one by three मतलब थ्री पार्ट्स। अब देखिए इसको अगर सिंपली समझेंगे कि इसके पार्ट्स तो थ्री होंगे, लेकिन इसके बीच में लाइनें कितनी लगेंगी या पॉइंट्स कितने आएंगे, टू। तो देखिए वन एंड टू पॉइंट्स आ रहे हैं, लेकिन पार्ट्स कितने हुए, वन टू एंड थ्री। और वन बाई थ्री देखिए जीरो के बाद सब पहला क्या one by three, next two by three, इसके बाद क्या हो जाएगा थ्री बाई थ्री, और थ्री बाई थ्री का मतलब क्या होता है आपका वन, थ्री वन जा थ्री, तो थ्री पार्ट्स हो गए। अब देखिए ये आ गया फाइव बाई एट। अब फाइव बाई एट को देखते ही आप देखेंगे कि डिनोमिनेटर के अंदर एट है, तो आप कितने पार्ट करेंगे इसके, एट पार्ट करेंगे। तो फाइव मतलब फिफ्थ पार्ट जो है उसको हम मार्क कर देंगे। अब देखिए एट पार्ट करेंगे तो, अ, बीच में पॉइंट्स कितने आएंगे, सेवन, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन। और देखिए स्टार्ट कहाँ से करते हैं, one by eight, two by eight आएगा यहाँ पर, three by eight, four by eight, five by eight, six by eight, seven by eight and eight by eight, it means one. Eight by eight क्या हो जाएगा आपका वन। नेक्स्ट देखिए nine by eight, ten by eight and so on, eleven by eight आप इसको कंटिन्यू कर सकते हैं। वैसे ही अगर मैं बात करूं कि आपको एक मैं क्वेश्चन देता हूं सिक्स बाय ट्वेल्व, अगर इसको आप number line पे रिप्रेजेंट करेंगे तो बताइए कि इसके कितने पार्ट्स होंगे और जीरो और वन के बीच में कितने पॉइंट्स लाई करेंगे, ये आप comment box में लिखेंगे। नेक्स्ट देखिए ये मैं आपको बता चुका हूँ कि इसकी जनरल फॉर्म क्या है, ए बाय बी। तो देखिए हाउ मेनी पार्ट्स, कितने पार्ट्स हैं। अगर फाइव बाई एट की बात करूँ तो ये फाइव क्या है, इसका फिफ्थ पार्ट, ठीक है, फिफ्थ पार्ट है। कितने में से, एट में से फिफ्थ पार्ट जो है फाइव बाई एट, इतना पार्ट जो है ये इस रेशियो से हम देख सकते हैं। अब अपने बात करें number of parts in which unit is divided, मतलब कितने नंबर में पार्ट ये डिवाइड होगा वो कौन डिसाइड करता है, वो डिसाइड करता है आपका डिनोमिनेटर। अब देखिए राइट साइड, अब प्लस का मतलब क्या होता है, देखिए number line आप इंटीजर में भी पढ़ चुके होंगे लास्ट क्लास के अंदर। अगर मैं बात करूं जीरो, जीरो के राइट साइड के अंदर जितने भी नंबर्स आते हैं वो क्या होते हैं, पॉजिटिव, और लेफ्ट साइड में जो नंबर्स होते हैं वो क्या होते हैं, नेगेटिव होते हैं। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है जब भी हम रिप्रेजेंटेशन करेंगे number line के। तो देखिए अगर माइनस आता है तो आपको जीरो के लेफ्ट साइड में शो करना है और प्लस आता है तो जीरो के राइट साइड में। तो मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो समझ में आई होगी। तो आपको कोई भी डाउट हो comment box में लिख सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपने करेंगे आपके जो एक्सरसाइज 1.1।